हेलो बच्चों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप सब अच्छे होंगे। और हम लोग आज क्लास 9th के केमिस्ट्री का पहला चैप्टर का लास्ट टॉपिक आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं। उसके बाद हम लोग प्रश्नों को भी हल करेंगे, लेकिन अभी सबसे पहले ये लास्ट टॉपिक जो हम लोग पढ़ने वाले हैं ये है वाष्पीकरण के प्रभाव। वाष्पीकरण से हमारे दैनिक जीवन में कौन-कौन सी प्रभाव होती है, कौन-कौन सी घटनाएं होती है, उन घटनाओं का अध्ययन करने वाले हैं हम लोग इस टॉपिक में। तो आइए सबसे पहले हम लोग समझने की कोशिश करते हैं कि जैसे आप लोग देख रहे होंगे कि एसीटोन, एसीटोन अगर नहीं समझ पा रहे हैं तो पेट्रोल समझते होंगे। क्या भाई? पेट्रोल समझते होंगे। पेट्रोल को जब हम लोग अपने हथेली या कहीं पे भी लगाते हैं तो वहां पे क्या होता है, ठंडक महसूस होती है। इसका क्या वजह है कि या जहां पे डालते वहां पे ठंडक महसूस होती है। आइए देखते हैं। सबसे पहला जो है वो है आपका पेट्रोल या एसीटोन को डालने पर हमारी हथेली ठंडे क्यों हो जाती है। मान के चलिए ये आपका हथेली है, मान के चलिए कि ये आपका हथेली है। आपने क्या किया, यहाँ पे एसीटोन, ये हथेली है। अब भाई हाथ जैसा तो बना नहीं सकते, मान लीजिए हथेली है ये, ठीक है। हमने यहाँ पे एसीटोन, एसीटोन या फिर पेट्रोल, पेट्रोल को डाल दिए, है ना। जब एसीटोन या पेट्रोल को डालते हैं, जैसे ही यहाँ डालेंगे, याद रखना, मान लीजिए यहाँ पे हमने डाल दिया एसीटोन या पेट्रोल को, तो ये एसीटोन या पेट्रोल क्या करता है, अपने आसपास से, अपने आसपास से ऊर्जा अवशोषित कर लेता है दोस्तों। क्या कर लेता है दोस्तों? ऊर्जा अवशोषित कर लेता है। और जैसे ही ऊर्जा अवशोषित करता है, इसके पास ऊर्जा आ जाती है। ऊर्जा जैसे ही आता है ये वाष्पीकृत होना प्रारंभ हो जाता है। क्या होता है दोस्तों? वाष्पीकृत हो जाता है, वाष्पीकृत हो जाता है। और जैसे ही वाष्पीकृत होना शुरू होता है, साथ-साथ में उष्मा भी चली जाती है। और उष्मा का चल जाना ही तो ठंडा लगेगा ना, उष्मा जीवे नहीं करेगा तो ठंडा कैसे लगेगा। तो वाष्पीकरण की प्रोसेस जब होती है ना दोस्तों, तो उसके साथ उष्मा भी चला जाता है। तो जैसे ही वाष्पीकरण की प्रक्रिया होती है, क्या होती है, यहाँ से उष्मा भी निकलना शुरू होता है। तो यहाँ पे हम लोगों की हथेली जो है उसमें क्या महसूस होती है, आपका ठंड महसूस होती है।
ठीक है दोस्तों, इस तरह से, या फिर फॉग वगैरह मारते तो देखना आपको ठंडक महसूस होती है। दूसरी बात आप लोग देखे होंगे कि अभी गर्मियों के दिनों में जब तेज धूप होती है तो हम लोग छतों में क्या करते हैं, जल को छिड़कते हैं। जल को छिड़कने के बाद कुछ देर बाद देखते हैं जहां पे छिड़कते वहां पे ठंड हो जाती है। क्या कारण है दोस्तों कि ठंड हो जाता है, आइए ये भी देख लेते हैं। मान लीजिए ये आपका छत है, क्या है दोस्तों, छत है। छत पे हमने क्या डाला, जल को डाला। जल हमने क्या किया, यहाँ पे डाल दिया। जैसे ही जल डाला, आप देखिए इस छत में क्या होता है, हीट एनर्जी मौजूद होता है, उष्मा मौजूद होता है। क्या होता है दोस्तों, उष्मा मौजूद होता है। जैसे ही ये क्या करता है, उष्मा मौजूद होता है, जैसे ही ये गर्म में पड़ता है ये वाष्पीकृत होना शुरू हो जाता है। क्या होना शुरू हो जाता है दोस्तों, वाष्पीकृत। तो वाष्पीकृत होना शुरू हो जाता है। जैसे ही वाष्पीकृत होना शुरू होता है तो साथ-साथ में ये उष्मा भी क्या होता है, निकल लेता है, उष्मा भी निकल लेता है, उष्मा भी रिलीज हो जाता है। अरे जैसे उष्मा रिलीज होता है, ये छत के तल जो होते हैं, फर्श होते हैं, वो ठंड हो जाती है। क्या हो जाती है दोस्तों, ठंड हो जाती है। इस तरह से वहां पे फिर हम लोग क्या करते हैं, ए सर कपड़े बिछाते और मजे से सोते हैं, यही प्रोसेस होता है। उसके बाद दोस्तों आइए और कुछ समझते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसको एकदम जरूरी है कि समझना है। आप देखिए गर्मियों के दिनों में कहा जाता है गर्मियों के दिनों में किस तरह के कपड़े पहनने चाहिए। तो गर्मियों के दिनों में सबसे पहले बात तो दोस्तों सूती के कपड़े पहनने चाहिए। किसके कपड़े, सूती के कपड़े, है ना, गर्मियों के दिनों में। तो गर्मियों के दिनों में सर सूती के कपड़े क्यों पहने, तो देखिए इसका एक मेन रीजन है, जो शरीर से पसीना निकलता है ना, ये सूती के कपड़े उसको अवशोषित कर लेता है। क्या कर लेता है दोस्तों, अवशोषित, एब्जॉर्ब कर लेता है। और अवशोषित करने के बाद आसपास से क्या करता है, ऊर्जा को अवशोषित करता है, वाष्पीकृत होना शुरू हो जाता है। क्या हो जाता है, वाष्पीकृत होना शुरू हो जाता है। और इसमें वाष्पीकरण की प्रक्रिया थोड़ा तेज होती है। और वाष्पीकरण जैसे ही होना प्रारंभ होता है, साथ साथ में शरीर में जो उपस्थित उष्मा होती है वो भी चली जाती है, जिसके कारण देखते होंगे बहुत ही ठंड महसूस होती है। या फिर आप देख रहे होंगे जब बिजली चली जाती है तो बहुत ज्यादा पसीना आ जाता है ना, तो जैसे ही बिजली आती है, बिजली आता है, उसके बाद क्या होता है दोस्तों, पंखा चलाते हैं और जैसे ही हवा पड़ता है, आ अरे बाप क्या ठंड, कितना अच्छा लगता है ना। तो प्रोसेस यही है, वाष्पीकरण हो जाता है और साथ-साथ में उष्मा चली जाती है। प्रोसेस यही है मेरे भाई, इसमें टेंशन लेने वाली बात है नहीं, है ना। कपड़े को सुखाना, इससे पहले वाले वीडियो में तो हम लोगों ने उसको समझ लिया था। तो किस तरह से यार, किस तरह से होता है ये प्रोसेस अभी हमने बताया। अब एक चीज और थोड़ा सा हम लोग समझ लेते हैं कि हम लोग देखते हैं जब फ्रिज से कोई बोतल निकालते हैं, उसमें पानी भरी होती है, तो फ्रिज से जब निकालते हैं तो बाहर में बूंदा बूंदी जल नहीं होती है। होती है क्या? नहीं होती है। तो वो बूंदा बूंद जैसे ही हम बाहर में रखते देखते बूंदा बूंदी बोतल के बाहर बूंदा बूंदी जल हमको दिखाई देने लगता है। इसका क्या कारण है? तो देखो, जलवाष्प जो होता है, वायु में जलवाष्प की मात्रा होती है, हमने बताया इससे पहले वाले वीडियो में। वायु में जलवाष्प की जो मात्रा होती है वो जैसे ही हम लोग बोतल रखते हैं तो बोतल क्या होता है, ठंड होता है, तो ठंडे पानी उसको क्या कर लेता है, अवशोषित कर लेता है। अब बोतल तो भाई पैक किया हुआ होता है, तो जलवाष्प क्या होता है, आकर के ठंडे बोतल में ठंड हो जाती है, और ठंडी होने के कारण वो बूंदा बूंदी हम लोगों को नजर आने लगता है।